Hi everyone, this is Robin और मैं आप सभी को welcome करता हूं हमारे इस सेशन में जहां पर हम डिस्कशन करेंगे किरण पब्लिकेशन की हमारी इस बुक के वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन नहीं है, ये मेरे से गलती हो गई है। These are the idioms. Okay, idioms होंगे और इडियम्स का ये होगा आज पार्ट नंबर वन। सेशन को शुरू करने से पहले I would say कि अगर आपको सेशन पसंद आता है तो please do like it. This part will be presented by me, my name is Robin. तो चलिए स्टार्ट करेंगे। तो देखिए पहला है आपके सामने, यहाँ पर जो भी अंडरलाइंड या फिर हाईलाइटेड वर्ड है उनका आपको ईडियम का अर्थ बताना है। क्या दिया गया है statement? For his alleged involvement in the espionage he is under a cloud these days. तो देखिए जो भी उसकी इन्वॉल्वमेंट है एस्पायनेज यानी कि जो भी लोग किसी के पीछे किसी तरीके से गुप्त तरीके से किसी की जानकारी निकालने की कोशिश करते हैं, यानी कि किसी की निगरानी करने के लिए, वो क्या है, अंडर अ क्लाउड है इन दिनों। तो देखिए कुल मिलाकर आपको अंडर अ क्लाउड का यहाँ पर बताना है ईडीएम का अर्थ, और ऑप्शन आपके सामने चार दिए गए हैं और चौथे में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है अंडर सस्पिशन। देखिए अंडर सस्पिशन का अर्थ होता है, अगर मैं आपको बताऊं, कोई व्यक्ति अगर कोई बहुत ही ज्यादा शंका युक्त है यानी कि आपको उस पर शक है, इसका अर्थ होता है कि he is under a cloud, यानी कि आपको उस पर शक हो रहा है। तो इसी वजह से यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है we have appealed to him again and again, there is no use flogging a dead horse. तो देखिए फ्लॉगिंग अ डेड हॉर्स का आपको यहाँ पर बताना है ईडीएम का अर्थ क्या होगा। तो देखिए एक्चुअली में फ्लॉगिंग अ डेड हॉर्स का अर्थ आपको यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर में मिल जाएगा, wasting time in useless efforts, यानी कि जब आप अपने समय को व्यतीत करते हैं ऐसे एफर्ट्स में जो कि आपके लिए वो एकदम यूजलेस हैं, तो इसका अर्थ होता है you are flogging a dead horse, यानी कि व्यर्थ काम कर कर आप अपना समय निकाल रहे हैं। You are flogging a dead horse, that is why आपका यहाँ से ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है we shouldn't look down upon, look down upon the wretched of the earth. देखिए यहाँ पर मैंने जो आपसे बात करी है वो बात करी है कि भाई लुक डाउन अपॉन, हमें नहीं लुक डाउन अपॉन करना चाहिए the wretched of the earth. तो देखिए यहाँ पर अगर मैं लुक डाउन अपॉन की आपसे यहाँ पर फ्रेज की बात करूं तो देखिए रिगार्ड विद कंटेम्प्ट, ये आपको ऑप्शन नंबर फोर में मिलेगा, जिसका अर्थ होता है अगर आप किसी को तुच्छ समझते हैं, किसी को ऐसा समझते हैं that you are better than somebody और something, that means you are regarding with contempt. तो रिगार्ड विद कंटेम्प्ट का अर्थ आपका निकल जाएगा किससे, लुक डाउन अपॉन, यानी कि आप किसी को नीचा दिखा रहे हैं, आप किसी को तुच्छ मानते हैं, तुच्छ समझते हैं। तो लुक डाउन अपॉन का अर्थ होगा you are regarding someone with contempt, यानी कि आप उसको नीचा दिखा रहे हैं।
नेक्स्ट है because of his misbehaviour he is bound to face the music. Face the music का अगर मैं ईडियम का अर्थ आपसे बताने की कोशिश करूं तो देखिए आपने अगर सुना होगा किसी यू नो चीज़ का परिणाम झेलना, ठीक है। फेस द म्यूजिक मतलब आपको किसी चीज़ को झेलना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर दो में आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है गेट रेप्रीमेंडेड। गेट रेप्रीमेंडेड का अर्थ अपने आप में यह होता है कि आपको किसी चीज़ का सबक मिलता है। If you are facing the music, इसका मतलब ये नहीं है आपके लिए वो बहुत ही अच्छी चीज़ है। If you are facing the music मतलब यू आर गेटिंग रेप्रीमेंडेड, यानी कि आपकी क्लास ली जा रही है, आपको किसी का परिणाम झेलना पड़ रहा है। परिणाम इन अ वे कि आपने कोई चीज़ सही नहीं की और आपको उसके लिए डांट सुननी पड़ रही है। तो that is why face the music का अर्थ होता है गेटिंग रेप्रीमेंडेड। नेक्स्ट है the working of the factory was disrupted on account of a token strike by the workers. तो देखिए टोकन स्ट्राइक का मैंने आपसे यहाँ पर पूछा है क्या ईडियम। टोकन स्ट्राइक का अर्थ अगर मैं आपको बताऊं तो एक ऐसी स्ट्राइक जो कि छोटे you know छोटे पीरियड के लिए होती है, बट वो एक वार्निंग देने के लिए होती है कि हम आपको वार्निंग दे रहे हैं, आप सुधर जाइए वरना ये स्ट्राइक और भी बड़ी हो सकती है। तो टोकन स्ट्राइक का अर्थ आपको यहाँ पर मिलेगा ऑप्शन नंबर थ्री में, जो कि आपसे कहता है short strike held as a warning. तो एक छोटी हड़ताल जो कि एज अ वार्निंग के रूप में करी जाती है उसको बोला जाता है टोकन स्ट्राइक। नेक्स्ट है by opposing his proposal he fell foul of. Fell foul of ये आपको यहाँ पर बताना था ईडियम। तो देखिए फेल फॉल ऑफ का अगर यहाँ पर मैं करेक्ट ऑप्शन बात करूं तो इसका अर्थ निकलेगा got into trouble with. Got into trouble with यानी कि आपने अपने आप को किसी के चंगुल में फंसवा दिया है। You are now falling foul of मतलब you are getting into trouble with someone. तो अगर आप किसी के साथ किसी चंगुल में फंस गए हैं तो इसका अर्थ निकलेगा आपका ईडियम फेल फाउल ऑफ का, जो कि आपको बताएगा you are getting into trouble with someone. Next है those who works by fits and starts. देखिए बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स का आपको यहाँ पर बताना है ईडियम। देखिए सेंटेंस कहीं ना कहीं आपको आइडिया दे देता है, बट मैं यहाँ पर सिर्फ ईडियम की बात करूंगा जो कि आपको याद रखने में इजी बना सकता है यहाँ पर, ठीक है। तो बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स का अगर मैं यहाँ से आपसे कहूँ कि भाई अर्थ बता दीजिए, तो एक्चुअली में कोई चीज़ बहुत ही ज़्यादा जो आपके द्वारा इम्पल्सिवली वे में होती है और बहुत ही इरेगुलर के केस में होती है, तो वो आपको सही अर्थ देता है। तो अगर मैं यहाँ पर इरेगुलरली की बात करूँ, यानी कि कोई चीज़ चलती है फिर रुक जाती है, फिर चलती है फिर रुक जाती है, so that thing is working as fits and starts. मतलब वो एक सिंसियर स्टूडेंट की अगर मैं बात करूं, जैसे कोई सिंसियर स्टूडेंट होता है तो वो रेगुलरली काम होता है, काम करता है, ना कि वो फिट्स एंड स्टार्स के वे में, यानी कि वो ऐसे काम नहीं करता, इरेगुलर वे में नहीं करता है, वो रेगुलरली करता है। तो बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स का अर्थ होता है समथिंग विच इज इरेगुलर, उसको आप बोल देंगे by fits and starts.
नेक्स्ट है the new manager thought that he would give employ give employees enough rope. देखिए इनफ रोप का आपको यहाँ पर अर्थ बताना था, तो इनफ रोप का अर्थ होता है किसी को खुली छूट दे देना। खुली छूट देने के लिए देखिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है इनफ फ्रीडम फॉर एक्शन। तो अगर आप किसी को दे दें खुली छूट कि आपका जो मन करता है आप वो करिए, तो खुली छूट का आपका अर्थ यहाँ से ईडियम कौन सा दे देगा, इनफ रोप। तो यहाँ पर आपका फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है he was all at sea. देखिए ऑल एट सी का अगर ईडियम का अर्थ मैं यहाँ पर आपको बताने की कोशिश करूँ तो जब आप किसी उलझन में होते हैं तो आप वहां पर बोल देते हैं कि you are all at sea, यानी कि you are puzzled. Puzzled आदमी क्या होता है, जब उसको कुछ चीजें समझ में ही नहीं आती है, वो उलझन में होता है, वो पजल्ड होता है। So that is why all at sea का अर्थ होता है आप किसी उलझन या परेशानी में होते हैं। तो ऑप्शन नंबर थ्री पजल्ड आपका यहाँ से हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है the sweeping statement by the boss left the conscientious workers disgusted. तो यहाँ पर मैंने ईडियम यूज किया स्वीपिंग स्टेटमेंट। तो देखिए स्वीपिंग स्टेटमेंट का अर्थ होता है जो एक ऐसा you know बयान जो कि बहुत ही व्यापक होता है, something which is too general and failing to think about और अंडरस्टैंड, मतलब वो आपके समझ में ही नहीं आई है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर ऑप्शन की बात करूँ तो देखिए फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर दिया गया आपको जनरलाइज्ड स्टेटमेंट, यानी कि इस स्टेटमेंट ने सारी चीजों को जनरलाइज करके आपको बता दिया है कि भाई देख लो अब अपना हिसाब किताब, मैंने इस चीज को जनरलाइज कर दिया है, यानी कि you are being very general and you are making others fail to think about और अंडरस्टैंड, मतलब सामने वाले को समझ में ही नहीं आया and you are making it generalised. तो स्वीपिंग स्टेटमेंट कहीं ना कहीं आपको ये बता देता है कि you are generalising a statement. जैसे कि स्टेटमेंट समझिए, the sweeping statement by the boss left the conscientious worker disgusting, मतलब जो कंसाइंशियस वर्कर थे उनको ये पता ही नहीं चला, वो डिस्गस्ट में आ गए कि यार ये मतलब क्या क्या के चला गया, ठीक है। सो that is why यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा generalise statement. Next, as the bomb exploded people ran helter skelter. तो एज द बॉम्ब एक्सप्लोडेड लोग जो भागने लगे किस तरीके से, हेल्टर स्केल्टर। तो देखिए यहाँ पर आपको दूसरा ऑप्शन दिया गया है इन डिसऑर्डरली हेस्ट। एक्चुअली में इसका अर्थ अगर मैं बताऊं तो हिंदी में आप इसे बोल सकते हैं कोई चीज जो कि बहुत ही ज्यादा अव्यवस्थित ढंग में होती है तो उसे आप बोल देते हैं हेल्टर स्केल्टर। नेक्स्ट है he was progressing by leaps and bounds. By leaps and bounds का आपने पीवाईक्यूज में भी देखा होगा, जैसे हम इसे दिन दूनी रात चौगुनी भी बोलते हैं, यानी कि रैपिडली, ठीक है। बाई लीप्स एंड बाउंड्स का अर्थ होता है something which is progressing rapidly, यानी कि बहुत तेजी से। नेक्स्ट है our founder had done Herculean task. Herculean task का देखिए अर्थ होता है कोई ऐसा काम जो कि बहुत ही असाधारण बल से आप करते हैं, वहां पर आपको एक्स्ट्रा एफर्ट लगता है, आपके ग्रेट एफर्ट्स वाली चीजें वहां पर लगती हैं, तो that means the task is Herculean for you. Okay, तो यहाँ पर देखिए थर्ड ऑप्शन दिया गया है a work which is requiring great effort, तो इसी को आप बोल देते हैं क्या, हरक्यूलियन टास्क।
नेक्स्ट है my close friend got the sack. Got the sack का अर्थ होता है जब आप किसी व्यक्ति को कहीं से निकाल देते हैं, ठीक है, you are sacking someone मतलब you are getting him sacking, ठीक है। तो गॉट द सैक का अर्थ अगर यहाँ पर मैं बात करूँ, ऑप्शन नंबर फोर आपको दिया गया है something which is dismissed, someone who was dismissed means he got the sack. तो ऑप्शन नंबर फोर आपका यहाँ से सही हो जाएगा। नेक्स्ट है I ran no longer put up with her insolence. तो देखिए ईडियम में आपको यहाँ पर क्या दिया गया, put up with. Put up with का एक्चुअली में अर्थ होता है जब आप किसी चीज को बर्दाश्त करते हैं। पुट अप विद का अगर आप किसी चीज को बर्दाश्त करते हैं तो देखिए आपको यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सबसे बढ़िया मिलेगा, इंड्योर। इंड्योर का अर्थ होता है जब आप किसी को सहन करते हैं। तो पुट अप विद आपको बताता है बर्दाश्त करना, इंड्योर भी आपको बताता है बर्दाश्त करना, तो यही इसका अर्थ हो जाएगा। तो याद रखेंगे पुट अप विद का अर्थ होता है something that you are you know taking on yourself to accept somebody something that is annoying, unpleasant, या मतलब विदाउट कंप्लेनिंग, आप कंप्लेन भी नहीं कर रहे हैं बट आप उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट है the failure of crops in successive years put the farmer in a tight corner. In a tight corner का अर्थ यहाँ से आपको पता भी चल गया होगा, समथिंग जब आपको कोई कठिन परिस्थिति से गुजरना होता है तो that means you are in a tight corner. तो यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, स्मॉल फील्ड, डिफिकल्ट सिचुएशन। तो option number three in a difficult situation आपको बताता है means in a tight corner. Next है the effort to trace the culprit was a wild goose chase. देखिए बहुत बार रेपिटेड वे में ये पूछा जा चुका है, जब आप एक ऐसा प्रयत्न करते हैं जो कि व्यर्थ चला जाता है तो उसको लेकर आप यहाँ पर ईडीएम यूज करते हैं अ वाइल्ड गूस चेज, यानी कि व्यर्थ का प्रयत्न। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा फ्यूटाइल सर्च। फ्यूटाइल भी अपने आप में बताता है कि कोई चीज आपके लिए उतनी उत्तम नहीं रही है, व्यर्थ रही है, तो व्यर्थ सर्च आपका क्या हो जाएगा, a wild goose chase. Next है the story does not hold water. Does not hold water का अर्थ निकलता है समथिंग which is not विश्वास योग्य, जिस पर आपको यकीन ही नहीं हो, जिस पर आपको बिलीव ही नहीं हो, वो हो जाएगी that thing is does not holding water. तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, something which does not fulfil the requirements, मतलब जिस रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल उसे करना चाहिए था वो नहीं कर रहा है, that means that thing does not hold water. Next है Raj couldn't play the pay the bill so he asked the owner to put it on the cuff. तो ऑन the कफ का अर्थ अगर मैं आपको यहाँ पर बताऊँ, जैसे आप किसी चीज का ऋण ले लें, आप किसी को बोल दें कि यार उधार कर दो ना, तो यानी कि आप बोल रहे हैं कि you can put the thing on the cuff, ठीक है, लिख लो, ठीक है। तो ऑन the कफ का अर्थ हो जाएगा जब आप किसी से बोलते हैं कि आप किसी चीज को ऋण के रूप में लेते हैं, ऑन क्रेडिट। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, वन, यानी कि ऑन क्रेडिट, यानी कि ऋण के रूप में।
नेक्स्ट है his statement is out and out a lie. Out and out का अर्थ अगर मैं यहाँ से आपको बात करूं कि कोई चीज़ जो कि बहुत ही ज़्यादा यानी कि संपूर्ण तरीके से अगर वो कोई है तो उसको लेके आप बोलते हैं something which is out and out, यानी कि टोटली, पूर्ण तरीके से। तो समथिंग which is संपूर्ण या फिर आप बोल सकते हैं उसको टोटली, वो हो जाएंगे आपके दोनों यहाँ पर same. So this was this session जहां पर हमने Idioms का डिस्कशन किया। Idioms का ये हमारा पहला पार्ट था, 20 Idioms को हमने कवर किया। मैं इसको कंटिन्यू करूंगा। सेशन को आपको लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को subscribe, bell icon. Next part में मिलते हैं। अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye, thank you.